नमश्कार जैहिंद सुडेंट्स यह बहुत इंफॉर्मेटिव और इंपॉर्टन वीडियो है आप इसे बहुत सारे बच्चों की एक क्वेरी है इसलिए वीडियो बनाया जा रहा है कि आप लोगों का रेजिस्ट्रेशन जिन बच्चों का ओवर हो गया है और उनको आप जल ऌगेटेशन में प्लाई 2018 से जैनवरी 23 तक है अब इनका रेजिट्रेशन खतम हो चुगा था एक्सपायर हो गया है तो आपको अपना रेजिट्रेशन रेन्यू कराना आँ सेम प्रोस्स ओ लेवल और ए लेवल में भी होता है तो जब आपको रेजिट्रेशन रेन्यू करा यह सबसे important part है, अगर आप लोग ध्यान से देखें, यही रेजिस्टेशन में यहीं पर गलती भी होती है, यहाँ पर लिखा है re-registration in the same level, यह होना जरूरी है, क्योंकि candidate expire हो गया registration, तो यहाँ पर re-registration करने का option आ रहा है, अभी मैं ओ लेवल वाले भी खोल के दिखाऊंगा, जिन बच्चों के expire नहीं होता, वो गलती से cancel registration पे click कर देते हैं, re-registration कराते समय आपको एक option बहुत अच्छा मिलता है, कि आप अपने आपको direct से institute और institute से direct में convert कर सकते हैं, दोसी चीज़, आप लोगों को यहाँ पर अपना examination name अभी आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है, इसका मतलब re-registration अभी रुके हो है, जब आपको यहाँ पर examination के लिए दिखाने लगे, जैसे अभी आप exam name देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, जैसे ही यह almost मान के चले कि यह अभी exam paper lock होने शुरू होंगे, तो re-registration भी चालू हो जाएंगे, आपको यहाँ पर July 23 exams दिखाने लगेगा, तभी आप लोग यहाँ पर next करके re-registration कराईएगा, इस बीच अभी re-registration मत कराईए, नहीं तो registration pending हो जाएगा आप लोगों का, और आप July के exam से मरहूम रह जाएंगे, आपको January 24 के exam देने हो गया, तो बहुत ही simple है, re-registration के लिए जैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर अपनी qualification डाल दी, मालो graduate हैं या post graduate हैं जो भी, passing year आपने डाल दिया, minimum experience 1 डालना ही डालना है, religion डाल दिया आपने जो भी है, visibility marks डाल दिया, और बस i-tech कर यहाँ पर टिक कर दीजेगा, इसके बाद सब्मिट करिएगा, लेकिन अभी मैं इसे रोक र होगे कि अभी इसका registration 2027 तक है, और अगर आपने गलती से ये option choose कर लिया, देखें यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, cancel the existing registration, cancel the existing registration का मतलब है, अगर ये registration form भर कर submit कर दिया गया, तो नेलिट खुद ही कहता है कि आप लोगों का ये सारा का सारा registration cancel हो जाएगा, जितना दिया कर है, सब धरा का धरा रह जाएगा, इसलिए आप लोग cancel ना करें, बचों इसको जहां से पढ़ लिजेगा, विकास ये चीज़ बहुत सारे बच्चे गलत कर देते हैं, कई सारे बच्चे English में तंग होने के गान, बस form देखा भर दिया, ऐसा नहीं है, examination name जब तक ना होगी, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, गुद बाई